अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट शाहिद नसीर और आप देख रहे हैं shahid food secrets. आज आपके लिए जो रेसिपी लेकर हाजिर हुआ हूं ये है machli karahi। आपने शोरबे वाली मछली तो बहुत खाई होगी और सुनी भी होगी, लेकिन ये है machli karahi। तो ये कुछ इंग्रेडिएंट्स उसके लिए लिए हैं हमने, ये मैं ऊपर मेंशन भी कर देता हूँ। तो ये इतनी लाजवाब रेसिपी बनती है कि खुशबू पूरे मोहल्ले में फैल जाती है। तो एक अदद प्यारी सी ले लेते हैं पतीली और उसमें डाल दिया हमने घी। तो ये घी तकरीबन हमने दो चम्मच डाले हैं, सालन वाले जो पतीली के चम्मच होते हैं। तो उसमें ये हमने प्याज और टमाटर को ग्राइंड करके डालना है और खुश्क मसाला डा, जार डाल दिए हैं। तो इसको अच्छे से कर लेते हैं मिक्स और इसकी करते हैं भुनाई। तो यकीन करें जब आप इसकी भुनाई करेंगे तो यहीं पर ही इसकी आपको पता लग जाएगा आप क्या चीज़ बना रहे हैं। इसमें हमने डाला है अदरक लहसुन एक वन टेबल स्पून। तो साथ साथ भुनाई करते जाएंगे और इसमें दही ऐड करते जाएंगे। तो यकीन करें ये वीडियो तो बना रहे हैं हम, तो इसमें इतनी खुशबू आ रही है कि दिल खुश हो जाता है इसको सूंघ के ही। तो ये है जी मछली के सिरे और कंडे, तो इसकी हमने कढ़ाई बनानी है। तो इसकी भी अब भुनाई करते हैं अच्छे से, और इसमें भी भुनाई करने के बाद हम दही डालते जाएंगे और इसकी भुनाई करते जाएंगे। तो इसी तरह करेंगे क्योंकि पानी हमने इसमें बहुत कम इस्तेमाल करना है। तो ये देखें दही हमने और डाली है, और जो हमने चीज़ें ग्राइंड की हैं प्याज और टमाटर, तो उसी के जग को हमने धो के थोड़ा सा पानी बस इसमें ऐड करना है दम लगाने के लिए। तो ये देखें इसको थोड़ा सा मिक्स कर देते हैं ताकि ये थोड़ा सा सामान अंदर हल हो जाए। तो ये इसके बाद हम इसको लगाते हैं दम तकरीबन दस मिनट का। तो ये दस मिनट इसके हो चुके हैं। ये देखें कितनी लाजवाब, क्या बात है, सुभान अल्लाह, इतनी खुशबू आ रही है कि मैं बयान नहीं कर सकता। और यकीन करें जब ये फुल्का रोटी के साथ हम खाते हैं तो मज़ा ही आ जाता है। ये देखें, ये मैं आपको इसकी लुक भी चेक करवा देता हूँ किस कदर शानदार। ये देखें आप इसको चाहे रोटी के साथ खाएं चाहे रूखी खा जाएं, इतनी मज़े की ये बनती है। और ये ये जो इसकी हड्डियाँ हैं सिरे की, तो इनको चूसने का अलग ही मज़ा है। तो इसको डिश आउट कर लेते हैं। तो ये हमारी रेसिपी तैयार हो चुकी है। बहुत आसान रेसिपी है, आप लोग भी घर में बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो अपने होस्ट शाहिद नसीर को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।